Hello friends, welcome to A24 knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ज्वाइन Indian Army की। फ्रेंड्स, अग्निवीर रैली 2023 का जो एडमिट कार्ड है वो आपका जारी हो गया है और इसका फ्रेंड्स जो ऑफिशियल लिंक है वो भी आपका जारी कर दिया गया है। अगर आपको फ्रेंड्स आपके एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने में कोई भी इशू आ रहा है, कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, तो फ्रेंड्स आप डायरेक्ट लिंक से अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स ऑफिशियल जो लिंक है वो आपको ज्वाइन Indian Army की ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा। साथ में फ्रेंड्स आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाएंगे Jobrasta डॉट कॉम पर, यहाँ पर भी आपको वो लिंक मिल जाएगा और फ्रेंड्स आप यहाँ पर डिटेल्स को वेरीफाई और चेक कर सकते हैं। बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर इसकी डिटेल्स के बारे में और आप अपने एडमिट कार्ड को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं इसके बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, SUBSCRIBE करें, शेयर करें, LIKE करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो आपका एडमिट कार्ड है वो फ्रेंड्स आपका फेजेस में आपका जारी होगा, जो कि 5 से 8 अप्रैल 2023 के लिए है और ये फ्रेंड्स ओनली जनरल ड्यूटी के लिए है। बाकी अदर पोस्ट के लिए 11 अप्रैल के इवनिंग से आपके यहाँ पर एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे। इसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको शेड्यूल चेक करना होगा, शेड्यूल ऑफ ऑनलाइन एग्जाम का 17 अप्रैल से 26 अप्रैल 2023 का, जिसमें फ्रेंड्स 17 अप्रैल को आपका 18 अप्रैल को, 19 अप्रैल को, 20 अप्रैल को, 21 अप्रैल को जो आपका एग्जाम होने वाला है वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर दिए गए हैं। इसके बाद 24 अप्रैल से आपके एग्जाम है ट्रेड्समैन के लिए या बाकी अदर पोस्ट के लिए 25 और 26, इनके लिए फ्रेंड्स आपका एडमिट कार्ड बाद में जारी होगा। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको जो डायरेक्ट लिंक यहाँ पर दिया गया है वो फ्रेंड्स आपका कुछ इस तरह का आपके सामने ओपन होता है, जहां पर देखिए आपको लॉगिन करना है डाउनलोड करने के लिए एडमिट कार्ड, और जो एलिजिबल कैंडिडेट है उनको एसएमएस और मेल के जरिए भी फ्रेंड्स जानकारी प्रोवाइड कर दी गई है। अब आपको यहाँ पर देखिए रोल नंबर और आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर डालकर लॉगिन करना है अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए। अगर फ्रेंड्स आपके पास मान लीजिए ये रोल नंबर एसएमएस या मेल के जरिए नहीं आया है, उस कंडीशन में आपको फ्रेंड्स इसका जो ऑफिशियल वेब पोर्टल है इस पर आपको आना है। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए इस तरह का यहाँ पर जो कैप्चा कोड है ये दिया गया है, ये कैप्चा कोड फिल कर कर आप एंटर करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर देखिए लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नीचे जेसीओ या ओआर का ऑप्शन मिलता है, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपको फ्रेंड्स आपके यूजर नेम एंड पासवर्ड के साथ और इस कैप्चा कोड के साथ यहाँ पर लॉगिन करना होगा। अगर फ्रेंड्स आप अपना जो यहाँ पर पासवर्ड है या भूल गए हैं या यूज़र नेम भूल गए हैं तो फॉरगेट पासवर्ड आप कर सकते हैं। फॉरगेट पासवर्ड करने के लिए आपको इन ऑप्शन को यहाँ पर फिल करना होगा, जिससे आप यहाँ पर अपना जो पासवर्ड है वो दोबारा जनरेट कर सकते हैं। और यूज़र नेम अगर फॉरगेट हो गया है तो आप यहाँ पर डिटेल को डालकर अपना यूज़र नेम ले सकते हैं। यूज़र नेम एंड पासवर्ड मिलने के बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर डायरेक्टली लॉगिन कर लेंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको जो आपका रोल नंबर है वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, तो आप यहाँ से रोल नंबर को आपका कॉपी कर सकते हैं और यहाँ पर friends J I A roll number पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। इसके बाद आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको देनी है और डेट ऑफ बर्थ देने के बाद आप यहाँ पर लॉगिन सेक्शन पर क्लिक कर सकते हैं लॉगिन करने के लिए। लॉगिन करने के बाद आपके सामने फ्रेंड्स कुछ इस तरह का ऑप्शन यहाँ पर ओपन होगा, जहाँ पर आपका पहला ऑप्शन है पर्सनल डिटेल्स का और उसके बाद फ्रेंड्स ई एडमिट कार्ड का आपको ऑप्शन मिलेगा, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद फ्रेंड्स देखिए आपको नीचे आपको देखिए Agniveer general duty all arms का आपको यहाँ पर देखिए ई एडमिट कार्ड का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए। साथ में फ्रेंड्स जब आप यहाँ पर देखिए आते हैं तो आपको डैशबोर्ड पर भी एक ऑप्शन मिलता है ऑनलाइन सीईई एडमिट कार्ड का, तो आप इस ऑप्शन पर भी क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको दोबारा से इसी लिंक पर सेंड कर दिया जाएगा, जहाँ पर अपने roll number, date of birth के साथ आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोनों ही प्रोसेस में आपको लिंक मिल जाता है, आप डायरेक्टली चाहें तो इस लिंक पर आ सकते हैं और ई एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स आपका देखिए जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड हो जाएगा और डाउनलोड होने के बाद आपके डाउनलोड सेक्शन में आपको ये देखने को मिल जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके सामने देखिए आपका Indian army computer based test का आपको ई एडमिट कार्ड मिल जाएगा, जिसमें आपको आपका रोल नंबर, आपका एग्जाम डे रोल नंबर, आपका डेट ऑफ बर्थ और आपने किस कैटेगरी के लिए अप्लाई किया है, आपका फादर नेम क्या है, मदर नेम क्या है, किस ए आर ओ या जे आर ओ के लिए आपने अप्लाई किया है, वो आपको देखने को यहाँ पर मिल जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको देखिए नेम एंड एड्रेस मिल जाएगा आपके टेस्ट सेंटर का, जिसमें आपकी date, shift, day and time of exam आपको मिल जाएगा, जो कि जैसे 18 अप्रैल 2023 है। शिफ्ट 2 में आपका एग्जाम होगा 11:30 से 12:30, जो भी आपका शिफ्ट है उसका टाइमिंग आपको मिल जाएगा और रिपोर्टिंग टाइम आपको मिल जाता है और गेट क्लोज होने का टाइम आपको मिल जाता है। नीचे आपसे कहा गया है paragraph will appear on your computer screen immediately before starting the exam, the paragraph has to be reproduce verbatim in the space given below. तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखो आपको जो आपका जो कंप्यूटर होगा, जिस कंप्यूटर पर आप बैठेंगे उस पर फ्रेंड्स एक पैराग्राफ आपको शो होगा, जो कि आपको हैंड रिटर्न यहाँ पर करना होगा, सेल्फ हैंड रिटन। इसके बाद एक डिक्लेरेशन है जिसपे आपको आपका नाम लिखना है, आपका फादर नेम लिखना है, डेट लिखना है और प्लेस का नाम आपको देना होगा। यहाँ पर सिग्नेचर आप तभी करेंगे जब आप इस एग्जाम सेंटर पर होंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए एडमिट कार्ड जो है फ्रेंड्स आपको एग्जाम हॉल में आपको शो करना होगा और उनको वहाँ पर सौंपना होगा, इसलिए इसकी एक कॉपी एक्स्ट्रा अपने पास ज़रूर रखें। इसके बाद आपको इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, तो देखिए प्रिंटेड कॉपी आपके ई एडमिट कार्ड की आपको एग्जाम सेंटर पर लेके जानी है, ओरिजिनल फोटो आईडी प्रूफ आपको लेके जाना है। आपका फ्रेंड्स देखिए वाटर बोतल आप लेके जा सकते हैं, दो recent colour passport size photograph आपको लेके जानी है और एक बॉल पेन आपको लेके जाना होगा। आपसे कहा गया है candidate must bring print out of this e admit card, जो कि फ्रेंड्स आप लेके जाएंगे। ओरिजिनल फोटो आईडी कार्ड जिसमें voter ID, driving licence, PAN card, Aadhaar card आप लेके जा सकते हैं। कोई भी कलर फोटोग्राफी, स्कैन कॉपी या सॉफ्ट कॉपी आपकी आइडेंटिटी कार्ड की वो मान्य नहीं रहेगी।
इसके अलावा फ्रेंड्स आपका जो एग्जाम सेंटर है इसमें फ्रेंड्स जो आपका यहाँ पर जो पेपर है वो फ्रेंड्स 60 या 120 मिनट का होगा, जिसमें 50 या 100 क्वेश्चंस आपके यहाँ पर होंगे, चार मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग रहेगी। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके जो चेक है इसमें आपका नाम, date of birth, category, sub category वो सब आपकी चेक की जाएगी। अगर आपका फ्रेंड्स यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इस मोबाइल नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। इसके बाद आपसे कहा गया है प्रिंट आउट इस एडमिट कार्ड का वो लेके जाना जरूरी है, आइडेंटिटी प्रूफ लेके जाना जरूरी है जो कि ओरिजिनल होना चाहिए, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ जरूरी है, फेस मास्क और हैंड ग्लव या और आपका water bottle, hand sanitiser, pen आपका लेके जाना जरूरी रहेगा। तो ये फ्रेंड्स आपको इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, इंस्ट्रक्शंस में जो जो आपसे कहा गया है वो आपका लेके जाना आपका ज़रूरी है। इसमें देखिए ऑनलाइन जो एग्जाम का इंस्ट्रक्शंस हैं वो आपको यहाँ पर दिए गए हैं। इंस्ट्रक्शंस को आप ध्यान से चेक कर लें, पढ़ लें, उसके बाद ही आप अपने एग्जाम सेंटर पर जाएं। कल के वीडियो में मैंने आपको सैंपल पेपर भी बताया था, जो पेपर आपका क्वेश्चन पेपर आपका आने वाला है वो कैसे आप चेक कर सकते हैं, कैसे आप देखकर आप ट्राई कर सकते हैं, वो जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। तो फ्रेंड्स जो अपडेट है ये आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। आपका फ्रेंड्स जो एडमिट कार्ड है वो जारी हो गया है, आप चाहें तो इसके ऑफिशियल पोर्टल पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं या फ्रेंड्स आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो जो ये अपडेट है वो मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। बाकी की जानकारी के लिए फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाइए, डिटेल्स को चेक कीजिए। अगर आपने फॉर्म को फिल किया है तो आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। Thanks for watching.